Hello friends, welcome to S K creativity. तो फ्रेंड्स, आज हम पुराने कर्टन का और पुराने blanket का यूज़ करने वाले हैं। तो हो सकता है आपके पास भी कोई पुराना ब्लैक blanket पड़ा हो या कर्टन पड़ा हो, तो आप सोच रहे हो कि इसका मैं क्या बनाऊं, इसको किस तरह से यूज़ करूं। तो आज के वीडियो में आपको मैं यही बताने वाली हूं। तो ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आने वाला है और काफ़ी यूज़फुल भी है। तो हर किसी के घर में पुराने blanket और कर्टन वगैरह तो पड़े ही रहते हैं। तो इस वीडियो में आपको इसका यूज़ करना मैं बताने वाली हूँ। और कर्टन के साथ हम बहुत ही प्यारी सी फ्रिल लगाकर इसको रेडी करने वाले हैं। तो वीडियो आप पूरा देखिएगा। और फ्रेंड्स, मैं आपको एक बात बताने वाली हूँ, एक बात आपको कहने वाली हूँ, रिक्वेस्ट करने वाली हूँ कि फ्रेंड्स, अभी अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और मुझे ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करना। तो फ्रेंड्स, आइए वीडियो शुरू करते हैं। तो ये देखिए, ये blanket है मेरे पास जो कि काफ़ी पुराना है। आपको दिख रहा होगा ना, आपको लग रहा है कि काफ़ी लग रहा होगा कि काफ़ी पुराना घिसा पिटा सा ये blanket है मेरे पास। तो इसका ही मैं आज यूज़ करने वाली हूँ। सबसे पहले ये देखिए, मैंने ना इसको सेंटर में से कट कर लिया, दो हिस्से इसके कर लिए और जितनी मुझे लेंथ इसकी चाहिए ना, अपनी मर्ज़ी से आप इसकी लेंथ रख सकते हो। चौड़ाई में मैंने पहले कट कर लिया ताकि आगे नेक्स्ट और कुछ भी मैंने मुझे बनाना हो तो मेरे काम आ जाए। और ये मेरा एक पुराना कर्टन है जो कि इसका मैंने बहुत पहले ना cushion cover बनाए थे जब मैं यूट्यूब पे नहीं थी, तो इतना सा ही ये कर्टन का फैब्रिक बचा था, इसका मैं यूज़ करने वाली हूँ। ये देखिए, इस तरह से मैंने इसकी कटिंग कर ली है। तो ऐसे देखो, दो पीस मैंने जोड़ के बना लिए हैं। जितना भी मेरे पास ये कर्टन का फैब्रिक पड़ा था ना, दो पीस हमें चाहिए, एक ऊपर वाला और एक नीचे वाला। तो ये देखिए, ऐसे एक पीस मुझे और चाहिए ये वाला, तो मैंने जोड़ वगैरह डाल के इसको पूरा कर लिया है। जैसे भी ऊपर वाली साइड तो सेम ही मेरा बड़ा अच्छा सा आ गया कपड़ा, लेकिन नीचे मैंने जोड़ वगैरह डाल के इसको पूरा कर लिया। तो ये देखिए, ऊपर से ओपन रखूँगी और तीनों साइड से ऐसे करके मैं इसको स्टिच कर दूँगी। तो तीनों साइड में सिलाई इस पर लगा लेती हूँ और एक साइड से हमने ओपन रखना है। ये देखिए, यहाँ से ओपन रखते हुए तो तीनों साइड पे सिलाई लगा दूँगी। और फ्रेंड्स, कंबल को इसके बीच में जो blanket है उसको कैसे डालना है, उसका एक बहुत ही अच्छा सा तरीका मैं आपको बताने वाली हूँ, जिसके साथ कि आप बहुत ही ईजीली इसको ये जो हमने ये बनाना है ना, ये बनाऊँगी मैं पूरा स्टिच करके। एक साइड से हमने ओपन रखा, तो अब आप सोचोगे कि इसके इसके बीच में हम blanket को कैसे डालेंगे, तो इसका मैं आज आपको बहुत ही एक अच्छा तरीका बताने वाली हूँ। तो देखिएगा, आपको काफ़ी पसंद भी आएगा और इजी भी रहता है। तीनों साइड से पहले मैं स्टिच करके फिर आपको दिखाती हूँ। बहुत ही अच्छा तरीका आज आपको बताने वाली हूँ मैं। तो वीडियो अगर आपको ज़रा सा भी अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। ये देखिए, ये देखो, ठीक है। अब हम इसको फैला लेंगे, अच्छे से बिछा लेंगे। तो मैं बेड पे बिछा के आपको दिखाती हूँ। ये देखो, ये देखिए, ऐसे हमने इसको बिछा लेना है।
उल्टा करके ही मैंने बिछाया है इसको, ये देख लीजिए देख लीजिए। अपनी तरफ़ को रख के मैंने बिछा लिया, ये देखो। और मेरी साइड को जो है ना, ये बंद वाली साइड है और ओपन वाली साइड है, वो आगे वाली साइड को है, ठीक है? ये बंद वाली साइड है। पूरा अच्छे से फैला के बिछा लेना हमने, ये देखिए। अब ऐसे हमने फोल्ड करते जाना है इसको, ये देखिए आप ध्यान से। बीच में से भी हाथ या ऐसे ऐसे मार के आपने इसको बराबर से फोल्ड करते जाना है। कंबल, ये जो कंबल का है ना फैब्रिक, ये थोड़ा सा अगर आगे को बढ़ जाएगा तो इसको आपने क्या करना है, थोड़ा सा इसको कट कर लेना है। तो पहले आपने अच्छे से बराबर करके झाड़ के देख लेना है। कभी कई बार क्या होता है ना, थोड़ा सा ऐसे बढ़ जाता है, लेकिन जब हम इसको सीधा करेंगे तो बिल्कुल बराबर आ जाएगा। ये देखो, ऐसे हमने रोल कर लेना है। अब देखिए हमने इसको कैसे उल्टाना है। ये देखो, ओपन वाली साइड को ऐसे खोलेंगे। ये जो थोड़ा सा बड़ा है ना, इसको अभी हमने कट नहीं करना, क्योंकि जब हम सीधा करेंगे तो ये बिल्कुल बराबर आ जाएगा जब हम इसको पकड़ के झाड़ेंगे। तो ये देखिए, ऐसे अब हमने इसको उल्टाना है। आप देख लीजिए ध्यान से। ये देखो, ऐसे ओपन साइड से, ये देखो अंदर को, blanket को अंदर को करते हुए बिल्कुल भी ये इकट्ठा नहीं होगा। मैं आपको अच्छे से दिखा देती हूँ। ये देखो, अब इसको, ये देखिए ऐसे ही हमने इसको सीधा कर लेना है। ये देखो, जो फोल्ड किया था इसी तरह से हमने इसको सीधा करते जाना है। ये देखिए, तो बिल्कुल भी अंदर से आपका blanket जो है बिल्कुल इकट्ठा नहीं होगा। ये देखिए, ऐसे करके पूरा हमने इसको, ये देखिए खोल लिया जो हमने फोल्ड किया था। अब हमने उठा के थोड़ा सा ऐसे, ये देखो ऐसे ऐसे करके, ये देखो आगे से हमने पकड़ के रखा है ना यहाँ से, देखो बिल्कुल भी इकट्ठा नहीं हुआ और बहुत ही आसान तरीके से ये पूरा भी हो गया। तो इसको आप ऐसे blanket को फोल्ड भी कर सकते हो अगर बढ़ गया है, और आप इसको कट भी कर सकते हो। अब हमने क्या करना है इसमें, ये देखिए पिंस लगा लेनी है पूरे, क्योंकि बाद में हमने इस पर क्विल्टिंग करनी है ना, तो पहले अच्छे से फैला के आपने पिंस लगाकर इसको पूरा पिन अप कर लेना है। अब ये देखिए ऐसे उठाते हुए हमने इसको मशीन पर लेके जाएँगे और जो ओपन साइड है उसको हमने स्टिच करना है। आप चाहो तो सुई धागे से भी इसको स्टिच कर सकते हो, लेकिन मैं मशीन से ही इसको स्टिच करूँगी। यहाँ पे हमने मशीन से सिलाई लगानी है। ये देखो ऐसे फोल्ड करते हुए ऊपर से हमने इस पर सिलाई लगा लेनी है। blanket को भी साथ साथ में आपने दबा लेना है इसी इसी सिलाई के साथ। ये देखो ऐसे फोल्ड करते हुए पूरा हमने इसको जो ओपन रखा था उसको हमने स्टिच कर देना है। और इसके बीच में ना हमने क्विल्टिंग करनी है, तो अगर आप सीधा मशीन से ही क्विल्टिंग कर लोगे ना तो इसमें क्या होता है ना, कई बार झोल आ जाता है। तो मैं इसमें क्या करूँगी, पहले मैं सुई धागा लेकर, बड़ी वाली सुई लेकर इसमें हाथ से छोटे बड़े बड़े टांके लगा दूँगी, क्विल्टिंग कर लूँगी। और जब ये देखो, ये आपको दिखा देती हूँ एक बार। ये देखो, सिलाई हमने लगा ली है। अब ये देखिए बड़ी सुई लेकर ना मैंने आपको बताया कि पहले मैं कच्चे कच्चे टांके लगाकर इसको क्विल्टिंग कर लूँगी। ऐसे ही कर लूँगी ना, कच्चा कर लूँगी, बाद में मैं मशीन के साथ इस पर क्विल्टिंग करूँगी। तो ये बड़े बड़े टांके लगाकर आप पहले जो है बीच में सेंटर में एक लाइन लगा लीजिए ताकि आपका कपड़ा जो है, कपड़ा भी इकट्ठा ना हो, क्योंकि blanket तो हमने एक साइड से स्टिच कर दिया, लेकिन क्या होता है ना, ये कर्टन वाला फैब्रिक है, अगर आप मशीन के साथ एकदम से मशीन से ही सिलाई लगाओगे ना तो कहीं ना कहीं आपका थोड़ा बहुत झोल जो है आ जाएगा। तो इसीलिए मैंने पहले बड़ी सुई लेकर कच्चे टांके लगाकर इसको सेंटर में से अटैच कर लिया। बाद में हम मशीन के साथ इस पर क्विल्टिंग कर सकते हैं, कोई झोल वगैरह हमारा नहीं आएगा। ये आपको दिख रहा है ना बड़े बड़े टांके, ये देखो, तो ऐसे ही लगाए हैं मैंने बड़े बड़े टांके। इससे भी ज़्यादा बड़े आप टांके लगा सकते हो दूर दूर करके, क्योंकि हमने सिर्फ कपड़े को ज्वाइंट ही करना है, अटैच ही करना है ना, कि हमारे यहाँ झोल ना आए। तो अब ये देखिए मशीन के साथ हमने सिलाइयाँ लगानी है। साइड पे भी मैंने बड़े बड़े टांके लगा के इसको थोड़ा सा अटैच कर लिया है। अब मशीन के साथ हम क्विल्टिंग कर सकते हैं इस पर बहुत ही आसानी से। अगर आप ऐसे ही करोगे ना तो आपको झोल आ जाएगा। ये देखो, तो अब मैं ये देखो मशीन से सिलाइयाँ लगा लूँगी, चारों साइड से ऐसे ही लगाऊँगी, बस एक एक ही सिलाई सेंटर में मैं इसको छोड़ दूँगी। और जो मैंने ये टांके लगाए थे ना, इन टांकों को अब मैं कट कर दूँगी। जो बड़े बड़े टांके मैंने सुई धागे से लगाए थे ना, ये देखिए अभी इनको मैंने निकाल दिया। तो बहुत ही आसान तरीका है। अगर आपके पास भी कोई ऐसा blanket पड़ा है जो जैसा ये मेरा था, कोई भी पुराना जो जो कि यूज़लेस हो, तो उसको आप यूज़ करके उस पर प्यारा सा कपड़ा चढ़ा के उसको आप यूज़ में ला सकते हो। तो ये अगर आप फ्लोर पे इसको as a carpet use carpet use करोगे तब भी बहुत सुंदर लगेगा। और एज ए बेड रनर भी आप इसको यूज़ कर सकते हो। और अगर बालकनी वगैरह में आप धूप में बैठ रहे हो तो बालकनी में इसको बिछा के बैठिए और मज़े से आप धूप सेकिए। तो पुराना blanket भी हमारा काम आ गया। अब हम इसमें थोड़ा सा और इसको सुंदर बनाने के लिए, ये देखो ये जो कपड़ा साइड से मेरा बचा है कर्टन का फैब्रिक, अब इसकी हम फ्रिल बनाएंगे। तो ये देखिए ऐसे मैं फोर फोल्ड करके इसको रखूँगी। ये देखिए, तो ऐसा जो कर्टन वाला फैब्रिक होता है ना, उसकी अगर आप फ्रिल वगैरह बनाओगे तो इसके कोई धागे नहीं निकलते। लेकिन ये जो कर्टन वाला फैब्रिक होता है ना, उसके साथ ये फ्रिल बनती है। काफ़ी सारे वीडियोस में मैंने बनाई है ये फ्रिल। एक मैंने cushion cover का वीडियो डाला था काफ़ी पहले, और भी शायद दो तीन जगह पे, लेकिन कर्टन वाला फैब्रिक ही, क्योंकि इसके धागे नहीं निकलते ना, ऐसा फैब्रिक होता है इसके धागे नहीं निकलते। अगर आप और कोई कपड़ा लोगे कॉटन का तो बिल्कुल भी नहीं चलेगा, उसके तो धागे धागे निकलेंगे। और भी जैसे कोई सिल्क फैब्रिक लोगे ना, उसके भी धागे निकलेंगे। एक कर्टन वाला ये फैब्रिक ऐसा होता है ना जिसके धागे नहीं निकलते। तो ये देखो कितनी प्यारी फ्रिल बन गई ना। ऐसे ही मैं सारी ये फ्रिल बना के इसके दोनों साइड पे जो हमने ये गलीचा बनाया है ना, गलीचा या दरी या floor mat, कुछ भी आप इसको बोल सकते हो, तो इस पे हमने लगा देना है दोनों साइड पे। ये देखो बन गई ना फ्रिल हमारी, बहुत ही सुंदर सी। तो देखना कितना प्यारा लगेगा पूरा रेडीमेड जैसा। रेडीमेड ऐसे मार्केट में मिलते हैं जो कि काफ़ी कॉस्टली होते हैं, तो हम घर पर भी बना सकते हैं। अब एक्स्ट्रा थोड़ा सा कपड़ा है ना इसका, इसको मैं कट करके अब ये जो हमने फ्रिल बनाई है ये देखिए ऐसे फोल्ड करते हुए ऊपर से रख के इसको मैं स्टिच कर दूँगी दोनों साइड पे। ये देखो नीचे वाली साइड से भी आप लगा सकते हो, जैसे मर्जी आप इसको लगा सकते हो, जैसे भी आपको अच्छा लगे, लेकिन मैं ऊपर से लगाऊंगी। तो फ्रेंड्स आपको पता है अपने चैनल पे मैं ज़्यादातर वही चीज़ें बताती हूँ जो कि हमारा वेस्ट कपड़े होते हैं या कोई भी वेस्ट चीज़ होती है, उनको रीयूज़ करने का तरीका ही मैं आपको ज़्यादातर बताती हूँ। तो आपको वो मेरे वीडियोस कैसे लगते हैं, मेरे आइडियाज़ कैसे लगते हैं, आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बता दिया करें। और आपके पास भी अगर पुराने कपड़े पड़े हैं तो आप उनको अगर डोनेट करने वाले हैं तो आप डोनेट कर सकते हैं। अगर बिल्कुल वेस्ट हैं, जैसे किसी के काम नहीं आने वाले, तो उनका रीयूज़ करके आप अपने घर के लिए कई सारी चीज़ें बना सकते हैं और बहुत सारे पैसे जो हैं अपने आप बचा सकते हैं। अगर आपको बनाना आता है, थोड़ा बहुत भी आप एफर्ट करके बना बना सकते हो तो आप ज़रूर बनाया करें और अपने आप को बिज़ी रखिए। और अगर आप बिज़ी रखोगे तो आपका माइंड भी एकदम से अच्छा रहेगा और अगर आप फ्री बैठोगे तो बहुत सारी परेशानियां आएंगी आपको, कई कुछ आप सोचोगे, सोचते रहते हैं जैसे फ्री बैठ के। तो अगर हम अपने आप को बिज़ी रखते हैं तो काफ़ी अच्छा रहता है। और ये देखिए घर के लिए हम अपने घर के लिए काफ़ी सारी चीज़ें भी बना सकते हैं। तो देखिए थोड़ी बहुत कोशिश करके पुरानी चीज़ों को कैसे हम नया लुक दे सकते हैं। आपने देख लिया कितना प्यारा ये देखो हमारा कारपेट बन गया है ना, तो ऊपर से मैंने सिलाइयाँ लगा दी हैं। तो कैसा लगा आपको मेरा ये वीडियो ज़रूर बताइएगा। और भी मेरे चैनल पे जाकर आप पुरानी चीज़ों का इस्तेमाल करना सीख सकते हैं। तो ये देखिए बेड पे भी आप इसको डाल सकते हैं, कितना सुंदर लग रहा है ना। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही। मैं आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा और आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो ओके फ्रेंड्स, thank you. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।